अलो श्रोडिन वेलकम तो मैं यूटिव चैनल आज हम करते हैं क्लास एट तका एकस्टास 2.2 का कोश्चिन नमबर 4 कोश्चिन है सम आफ टू नमबर इस 95 चीक है सम आफ टू नमबर का सम जो है हमें 95 दे रखा है इफ वन एकसीड द अधर बाइफ 15 एकसीड मिन्स प्लस बुल कोश्चिन अधर एकसीड गाज चैनल कोश्चिन अधर प्लस नम ज़यले द एकसीड अधर बाइफ 15 वाले से प्लस प्लस बुल है तो मत्तास बीनीं जाओ दू नमबर 1800 कर देखिजू टू अब कोश्चचिन क्या होगा इन दूर नमबर दूरब यूरु sum of two numbers is 95 तो दो नमबर का sum 95 है तो क्या है पहला नमबर एक्स प्लस दूसरा नमबर एक्स ब्लस 15 इकल टो कितना से है 95 95 एक्स एक्स कितना हो जाएगा 2x प्लस 15 इकल टो 95 2x 95 यहीं रहेगा 15 वह जाएगा तो माइनस 15 हो जाएगा माइनस करेंगे 95 माइनस 15 वह जाएगा तो यह जाएगा 2x इकल टो 80 x 2 मल्टिप्लाइ में है तो 2 हाँ जाएगा क्या हो जाएगा तो x कितना हो जाएगा this implies 80 अपॉन 2 2 4 जाएगा 0 तो x कितना आ गया 40 चीक है और x क्या था हमारा smaller number तो smaller number हमारा x आ गया चीक है या one number क्या लिजिए one number equal to x other number other number क्या होगा other number equal to क्या था x plus 15 x plus 15 और x कितना है 40 तो 40 plus 15 कितना हो जाएगा जो हो जाएगा 5 तो आंसर क्या है हमारा first number हमारा क्या होगा 40 और other number हो जाएगा हमारा 55 यह था question number fourth 2 का question number 5 question है हमारा two numbers are in the ratio 5 ratio 3 ठीक है दो number का ratio दिया है जब भी हमें कोई question ऐसा आता है कि इसमें ratio मिलता है तो हम क्या ले लेते हैं इसको पहले वाला number क्या हो जाएगा हमारा 5 x और other हो जाएगा 3 x कभी भी ऐसा आएगा h का अगर आ गया कि h का ratio दिरका 5 ratio 3 तो पहला वाला हो जाएगा 5 x दूसरा 3 x तो क्या करते हैं इसका मतलब क्या होगा कि तोनों में कोई common factor होता है तो लेते हैं let common factor common factor b x common factor हमने अगर x ले लिया तो two numbers हैं तो first number क्या हो जाएगा first number equal to हो जाएगा 5 x क्योंकि पहले गा ratio 5 जा और second number second number हो जाएगा 3 x ठीक है हर question को ऐसे ही करना जब भी ratio जाएगा उसके बाद बोला है condition if they differ by 18 बोला अगर वो एक दोनों का जो subtraction है उसका 18 आता है ठीक है यानि according to question according to question तो subtraction कैसे होगा बड़े सी छोटा बढ़ा क्या है 5 x छोटा है 3 x तो बुलाएं कि दोनों का differ if they differ by 18 यानि 5 x minus 3 x equal to 18 मतलब कि दोनों का अगर difference 18 होता है यह condition दिये तो हमें number find करना है तो हम पहले x की value find करेंगे फिर x की value को हम इन दोनों put कर देंगे हमर पर number आ जाएंगे ठीक है अब 5 x minus 3 x क्या होता है 2 x equal to 18 multiply में है 2 आ जाएगा तो क्या हो जाएगा x equal to 18 2 upon में आ जाएगा 2 9 जा 18 x कितना आ गया x आ गया 9 अब first number first number क्या हमारा first number है हमारा 5 x और x कितना लिए हमारे find किया 9 तो जाएगा 5 into 9 5 9 जा 45 तो first number आ गया 45 second number second number है हमारा 3 x 3 into x कितना लिए हमारे find किया 9 9 तो 9 3 जा 27 तो दो नमबर समारे क्या होगे तीक है therefore numbers are numbers are 45 and 27 तीक है यह ता question number 5